आज जो हम यहां पर छक्ति खापों की जो सरदारी कठी हुई है वो इसलिए कि जो हर्याना के किशान नेता हैं बलराज कुंडू के घर पर जो इंकम टैक्स चापे लगाए गए हैं हम सरकार को सपल्ष देता देना चाहते हैं कि इस टाइमिंग के दुरान जो ये चापे लगाकर सरकार अपनी मंसा सपल्ष दिखाई दे रही है कि किशान आंदोलों को किशी भी तरह तोड़ना है और जो भी किशान आंदोलों को समर्थन देगा सरकार उस पर दमन करेगी हम सरकार का दमन जहेलने के लिए तैयार हैं बलराज कुंडु अकेला नहीं है बलराज कुंडु के साथ पूरे हर्याना का समाज घड़ा है पूरे हर्याना का किशान समाज घड़ा है और आने वाले दिनों में सरकार को इसका दूस्ष परनाब हुगतना पड़ेगा तो इसको सरकार को जवाब देने के लिए कि आपकी रणनीती फिलहाल हमने आज जो रणनीती बनाई है उसके तहट हम बलराज कुंडु भाई की परतेग जिले में एक किशान महापंचायत करवाने जा रहे हैं और उसकी किशान महापंचायत के जरिए सरकार को ये बता देना चाहते हैं बताएंगे और दिखाएंगे भी कि पूरे पूरा किशान वरग किशान बलराज कुंडु के शास खड़ा है और उसने बलराज कुंडु को छेड़ कर एक बढ़ी आफ़त मोल ले लिए सरकार ने और इसका दूश परनाम सरकार को भुगतना हम बलराज कंडु भाई का प्रोग्राम होगा करनाल और कुर शेतर में होगा और पुरे हर्याना में हम बलराज कंडु भाई को लिए कर जाएंगे और सपरस दिखाएंगे कि हर्याना का बच्छा केला नहीं है पूरा समाज उसके साहथ है मेरा नाम सत्यवाद नर्वाल भार्टी किसान यंद्रडूनी प्रदेश उपर्डेक्ष और अजवाद वे जो पंचायत इकठा हुई है यह इस बात में इकठा हुए है लोगों में काफी रोस है क्योंकि बलराज कुंडू एक सामाजी कादमी है और इस किसान अंदूल में य होने कोने से जो भी वाई सहीद हुए हैं उनको दो लाक रपे के प्रटी व्यक्ति सायता उन परिवारों की बड़ी मदद की है और आज सरकार इस बात से बड़ी घवरा चुकी है मैं तो यह कहता हूं कि यह जो चापे मारे गए हैं बलराज कुंडू के घर पे नहीं मारे हैं इस परदेश के किसान गरीब और मजदूर जो जिन परिवारों की बलराज कुंडू ने मदद की है उन परिवारों पे छापे मारे गए हैं जो इसका आने वाले समय में सरकार को कंभीर परणा मुखते होंगे आज पूरे गाउं में पूरे समाज में चत्रा का विसे बन बलेर जाते हैं अगर कोई हमारा nggak सेयोग करता है इसमें को तो फोचाल इसका को बढले के लिए मन बना चुए है